आज के एपिसोड में मैं आपके लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी breakfast recipes और इन रेसिपीज़ की खास बात ये है कि ये सारी रेसिपीज़ बहुत ही हेल्दी होने के साथ साथ बनाने में बहुत आसान है और ये सारी की सारी प्रोसेस्ड फूड फ्री हैं। मेरा यही मोटिव था कि इस बार मैं आपके साथ में ऐसी रेसिपी शेयर करूँ जो कि बिल्कुल ही प्रोसेस्ड फूड फ्री हो, यानी हमने ना तो इसमें बटर, ना चीज़, ना ब्रेड कुछ भी नहीं यूज़ किया है और बहुत ही healthy breakfast बनाया है। आज आपको इस एपिसोड में देखने के लिए मिलेगी हेल्दी एंड टेस्टी छौकी हुई मूंग की दाल, साथ में Bajre Ka Dhebra. स्टफ पराठे में आज मैं बनाने वाली हूँ Mooli Ke paranthe बहुत ही आसान तरीके से। देसी फरे मिलेंगे आपको और साथ में मिलेगा पोहा, क्योंकि बिना पोहे के तो breakfast अधूरा है। तो आइए जल्दी से आज का एपिसोड शुरू करते हैं। Hello guys, food for foodies में आपका स्वागत है। मैं हूं रितिका और इस एपिसोड को शुरू करने से पहले जरा चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए हर हफ्ते लेके आती हूँ बहुत ही मज़ेदार रेसिपीज जो आपकी पूरे वीक की प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कर देंगी। तो आज हम बनाने वाले हैं टेस्टी breakfast और इसकी शुरुआत हम करेंगे छौंकी हुई मूंग की दाल से।
हाई प्रोटीन की बात करें और दाल का जिक्र ना हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता। आइए बनाते हैं छौंकी हुई मूंग की दाल। इसे बनाने के लिए हमें दाल को मिनिमम दो घंटे के लिए भिगोना होता है। दो घंटे सुबह मिल नहीं सकते, इसीलिए इसे रात में भिगो दीजिए। और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ अपनी अगारो की हनीकॉम्ब Kadhai. इसमें दाल या खाना चिपकता नहीं है और बहुत ही अच्छा बनता है। तो यहाँ पे मैंने डाला है एक चम्मच देसी घी। जब भी दाल बनाइए तो देसी घी का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि देसी घी दाल को डाइजेस्ट करने के लिए बहुत ज़रूरी है। पूरी कढ़ाई को मैं अच्छे से कोट कर देती हूँ देसी घी से। और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा और एक चौथाई चम्मच हींग। यहाँ पे मैंने एक कप दाल भिगोई थी और इसमें हम कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल देंगे, साथ ही बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इन सभी चीज़ों को हमें भूनना है जब तक कि अदरक का कच्चापन ख़त्म ना हो जाए। अब हम इसमें मूंग की दाल डालेंगे। ये रात भर की भीगी हुई थी, मैंने इसे एक दो पानी से फिर से धोया और इसके बाद में हम छान के इसे डाल देंगे। बहुत ज़्यादा पानी हमें यहाँ पे नहीं डालना है। हल्का सा हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, तकरीबन आधा चम्मच, और एक चम्मच यहाँ पे नमक जाएगा। बिल्कुल ज़रा सी हम इसमें लाल मिर्च भी ऐड करेंगे क्योंकि उससे ना टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। बट अगेन ये ऑप्शनल है क्योंकि यहाँ पे हम breakfast recipes बना रहे हैं तो मिर्च पे थोड़ा सा हाथ हल्का रखेंगे। तो यहाँ पे जो दाल है इसको हमें हल्का सा भूनना है, लगभग एक से दो मिनट, और उसके बाद में हम इसे भाप में पकाएंगे। एक कप हमने दाल ली है तो यहाँ पे हम थ्री फोर्थ कप पानी लेंगे। ये रेशियो याद रखिएगा, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है खिली खिली दाल बनाने के लिए। बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। अगर ये नीचे से लग रही हो तो आप यहाँ पे थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज आप मूंग की दाल को कुकर में भी दो सीटी डाल के पका सकते हैं। यहाँ पे इसे पकने में 10 से 15 मिनट लगेंगे। मीनवाइल हम अपनी सारी सब्जियाँ चॉप करके तैयार कर लेते हैं। इसमें मैंने खीरा, आलू, प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, हरी धनिया कट किया है। 12 मिनट हो चुके हैं और दाल हमारी पक गई है।
बिल्कुल खिली खिली दाल है, इसको आप हाथ से दबा के चेक कीजिए। ये देखिए, बिल्कुल हल्के हाथ से इसे हम दबा रहे हैं और ये प्रॉपर दब जा रही है, इसका मतलब दाल एकदम रेडी है। पाँच मिनट के लिए ढके रख दीजिए। दाल हमारी थोड़ी सी ठंडी हो गई है और अब हम इसमें खीरा, प्याज, टमाटर, अदरक, हरी मिर्च सब कुछ मिला देंगे बढ़िया से। बहुत ही बढ़िया मूंग की दाल की चाट बनने वाली है। हाँ, उबला आलू मिलाना मत भूलिएगा। ऊपर से खूब सारा हरा धनिया डालेंगे, डालेंगे नींबू का रस। यहाँ पे एक नींबू का रस चला जाएगा। मुझे तो हल्की खट्टी खट्टी पसंद है, इसलिए मैं एक नींबू डाल रही हूँ। आप आप पहले आधा डाल के ट्राई कीजिएगा। ऊपर से डालेंगे चाट मसाला, थोड़ा सा और डाल देते हैं और अब हम इसे बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स करेंगे और हमारी मूंग की दाल का सैलेड बनके तैयार है। ये सुबह के नाश्ते, शाम के नाश्ते के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। अरे हाँ, कई बार ऐसा होता है कि इसमें नमक थोड़ा सा कम हो जाता है, तो इसका नमक ज़रूर से एडजस्ट कर लीजिएगा सर्व करने से पहले। बहुत ही बेहतरीन प्रोटीन रिच नाश्ता है, तो इसे ज़रूर से आप ट्राई कीजिए। और ये रेसिपी बच्चों को भी बहुत पसंद आती है, तो बेझिझक बच्चों के साथ में भी शेयर कीजिए। थोड़ी सी हरी मिर्च कम डालिएगा। वैसे मुझे तो ये चटपटी ही पसंद है, आपको कैसी लगी बताइएगा।
सो गाइज, ये थी हमारी मूंग की दाल की रेसिपी एंड I hope आपको पसंद आई होगी। तो आइए अब बनाते हैं स्टफ पराठे, क्योंकि सर्दियां आ गई हैं और स्टफ पराठे के बिना तो यार breakfast अधूरा है। मैं बनाने वाली हूँ Mooli Ke paranthe बहुत ही आसान तरीके से।
सर्दियों में breakfast की बात हो और स्टफ पराठे ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। आइए बनाते हैं Mooli Ke paranthe। ये बनाने में बहुत ज़्यादा आसान होते हैं और इसके लिए आपको प्री प्रिपरेशन कुछ भी नहीं करनी है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें मूली को कद्दूकस कर लेना है। महीन वाले कद्दूकस से मैंने मूली को कद्दूकस कर लिया है। मूली में बहुत ज़्यादा पानी होता है, इसीलिए कई बार इसके पराठे बनाने बड़े मुश्किल हो जाते हैं। सबसे पहले हम इसका एक्सेस वाटर ही निकालेंगे। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच नमक डाला है, 1.5 टीस्पून। मूली में अच्छे से नमक को मिक्स कर देंगे और इसका पानी अभी थोड़ी देर में निकल जाएगा। मीनवाइल मैं आटा गूँथ के तैयार कर लूँगी और बाकी की थोड़ी-थोड़ी चीज़ें तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए, जितने हमने तैयारी करी 10 मिनट, मूली का पानी अच्छे से निकल गया। इसे हमें दोनों हाथों से अच्छे से निचोड़ना है। मूली का एक एक लच्छा खुला हुआ हो जाना चाहिए। कई बार मैं Mooli Ke paranthe जो है मूली को हल्का सा फ्राई करके बनाती हूँ, बट ये आप कच्चे भी बना सकते हैं बिल्कुल इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए इतना ज़्यादा पानी था मूली के अंदर। मूली पेट के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है और जितनी क्वांटिटी आपने मूली की देखी थी उसमें तकरीबन चार पराठे बन जाएंगे। तो यहाँ पे मूली के लच्छे हमारे रेडी हो गए हैं। अब हम इसमें कुटा हुआ अदरक और हरी मिर्च मिलाएंगे। पराठे बनाते समय कुटी हुई अदरक और हरी मिर्च डालने से वो काफ़ी कन्वीनियंट हो जाता है, बाहर निकल के नहीं आती है हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हरी धनिया डाल दिया है। साथ ही हम इसमें अजवाइन ऐड करेंगे। मूली के साथ में अजवाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही इसमें डालेंगे ज़रा सी लाल मिर्च और आधा चम्मच अमचूर पाउडर। इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डाले जाते हैं। इसमें हल्का सा नमक डाल देंगे क्योंकि नमक जो हमने पहले ऐड किया था वो मूली के पानी के साथ निकल जाता है। ये मेरे पास में धनिया ज़ीरा लाल मिर्च वाला पाउडर बना रखा है, ये डाल लेंगे थोड़ा सा, मगर ये बिल्कुल ऑप्शनल है क्योंकि इसमें बिल्कुल भी मसालों की ज़रूरत ही नहीं होती है। मूली का अपना इतना अच्छा टेस्ट आता है।
इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमारा जो लच्छा है बहुत ज़्यादा ड्राई है, बट जब हम दोबारा इसमें नमक डालते हैं ना तो कई बार ऐसा होता है थोड़ा सा गीला हो जाता है। इस केस में आप यहाँ पे भुना हुआ बेसन डाल सकते हैं, भुने चने का पाउडर डाल सकते हैं और कुछ भी ना मिले तो आप इसमें थोड़ा सा जो आटा है जिसे हम परथन लगा रहे हैं वो भी ऐड कर सकते हैं। स्टफ़ पराठे बनाने के लिए हमें हल्का सा ढीला आटा लेना होता है, यानी आटे में हल्की सी लचक होनी चाहिए। आपकी स्टफिंग भरने के बाद भी वो ईजिली बिल जाए और बीच में फटे नहीं। तो यहाँ लोई को हल्का सा बेल लेंगे और इसमें खूब सारी स्टफिंग भर देंगे। ऊपर से इसे अच्छे से टाइटली हम लॉक करेंगे ताकि इसकी फिलिंग निकल के बाहर ना आ जाए। एक बार लोई को अच्छे से घुमा लेंगे। हाथ से इसे हम हल्का सा फैलाएंगे। हाथ से फैलाने से जो स्टफिंग होती है ना वो सारे पराठे में बहुत अच्छे से फैल जाती है। और अब हम इसको बेल लेंगे। बेलते समय अगर ये थोड़ा बहुत फट भी जाए तो ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि जब आप इसे सेकेंगे तो वो प्रॉपर सिक जाएगा। ये देखिए बीच में इसमें हल्की सी स्टफिंग दिख रही है, बट कोई बात नहीं, इसके ऊपर हल्की सी परथन लगाएंगे और बेल लेंगे। मेन प्रॉब्लम ये होती है कि साइड से नहीं फटना चाहिए। अगर साइड से फट जाता है ना तो सारी स्टफिंग बाहर निकलने लगती है। पराठा हमारा बिल के तैयार है। मैं आज इसे सेक रही हूँ DISANO OLIVE OIL में। ये एक्स्ट्रा लाइट है, इसका अलग से बिल्कुल भी कोई टेस्ट आता नहीं है और इंडियन कुकिंग के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो यहाँ हम बहुत ही थोड़ा सा OLIVE OIL लगाएंगे और दोनों तरफ से मस्त गोल्डन गोल्डन सेक लेंगे। तो हमारे बहुत ही बढ़िया Mooli Ke paranthe बनके तैयार हैं। वैसे मैंने इस पराठे को बथुए के आटे में भी बनाने की कोशिश की थी, बट वो उतना सक्सेसफुल नहीं हुआ क्योंकि आटा ऑलरेडी फ्रिज का रखा हुआ था, बट किसी दिन मैं आपको ज़रूर से दिखाऊंगी। तो ये देखिए हमारी जो मूली की फिलिंग है वो पूरे पराठे में अच्छे से स्प्रेड हो गई है और बहुत ही मज़ेदार Mooli Ke paranthe बनके तैयार हैं। कैसी लगी रेसिपी मुझे ज़रूर से बताइएगा और हाँ, इस तरह से ट्राई ज़रूर कीजिएगा।
तो ये थे हमारे क्रिस्पी क्रिस्पी Mooli Ke paranthe। और Mooli Ke paranthe की जो फिलिंग थी, मतलब अंदर वाली जो फिलिंग थी, इसको मैं बथुए के साथ भी भर के बनाती हूँ। बनाए थे बट वो जो फ्रिज का रखा हुआ आटा था ना उसमें थोड़े फट रहे थे, इसलिए मैंने वो दिखाया नहीं, बट किसी दिन ज़रूर आपके साथ में शेयर करूँगी। अब चलते हैं आज की अगली रेसिपी पे और वो होने वाली है देसी फरे। फरे आजकल बड़े पॉपुलर हो रहे हैं, बट इसमें ना कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स होती हैं। ये बड़ी ही, you know traditional and tricky recipe है। छोटी छोटी टिप्स हैं, एक बार आप मास्टरी कर जाओगे तो आप बहुत ही मस्त फरे बना सकते हो। तो आइए बनाते हैं डिलीशियस फरे।
आइए बनाना शुरू करते हैं dal ke Fare। आजकल ये बहुत पॉपुलर है, मगर ये एक टेक्निकल डिश है। आपसे इसमें काफ़ी सारी गलतियां हो सकती हैं, इसलिए टिप्स एंड ट्रिक्स ज़रूर से सुनिएगा। सबसे पहले यहाँ पे हमें आटा लगा के रेडी करना है। आप चाहें तो इसमें नमक मिला सकते हैं, बट कोई ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे बिल्कुल रेगुलर रोटी जैसा आटा लगाना है, इनफैक्ट रोटी से थोड़ा सा टाइट होना चाहिए। अब हमें इसके अंदर की फिलिंग तैयार करनी है, जिसके लिए मैं ले रही हूँ चने की दाल। यहाँ पे मैंने एक कप चने की दाल ली है, उसे मैंने रात में ही भिगो दिया था। चने की दाल खूब अच्छे से भीगी हुई होनी चाहिए। उसे हम अदरक, लहसुन, हरी मिर्च के साथ पीसेंगे। इसमें बीच में और भी चीज़ें पड़ेंगी, मैं बीच-बीच में बताती रहूँगी। ये देखिए दाल हमारी बहुत ही अच्छे से फूली हुई है। इसे हमें ओवरनाइट या फिर चार घंटे ज़रूर भिगोना है। इसमें हम थोड़ा सा ज़ीरा भी ऐड करेंगे। दाल को एक बार दरदरा पीस लीजिए, उसके बाद में ज़ीरा डाल के एक बार फिर से ज़रूर घुमाइएगा।
दाल की कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी होनी चाहिए। इसे अचीव करने के लिए आपको दाल को मिनिमम पानी के साथ में पीसना है और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है। अब दाल में मसाले मिलाने हैं। इसमें हम डालेंगे नमक, साथ में डालेंगे आधा चम्मच हींग और थोड़ी सी लाल मिर्च। लेकिन याद रहे, जब आप दाल में नमक डालें उसके तुरंत बाद भरना शुरू कर दें। इस समय आपकी कुछ लोइयाँ आप बेल के रेडी कर लें, साथ में पानी ज़रूर गर्म होने रख दें। जब हम दाल में नमक मिलाते हैं वो थोड़ी सी ढीली हो जाती है, यानी कि थोड़ा सा पानी छोड़ना शुरू कर देती है और इससे भरने में काफ़ी दिक्कत होती है। मैंने थोड़ी सी इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया भी मिक्स कर दी है। ये देखिए पानी यहाँ पे अच्छे से खौलने लगा है। इसमें हम नमक डालेंगे। फरे बनाने के लिए चौड़े बर्तन का इस्तेमाल करें क्योंकि इसमें हमें अच्छे से इन्हें पकाना है। नमक के साथ ही यहाँ पे जाएगा दो चम्मच तेल ताकि फरे आपस में चिपके नहीं। अब यहाँ पे मैं आज थोड़े छोटे-छोटे फरे बना रही हूँ, तो ये मैंने छोटी-छोटी लोइयाँ ले ली हैं जितनी कि हम पूड़ी बनाते टाइम लेते हैं। तो यहाँ पे हम सूखा आटा लगाएंगे और इनको बेल लेंगे। बिल्कुल पूड़ी के साइज़ की ही लोई हमें बेलनी है। फरे में टाइमिंग की एक इंपॉर्टेंस है, जैसे कि दाल में जब आप नमक डालें उसके बाद उसे ज़्यादा टाइम रखें नहीं, तुरंत ही उसे भरना शुरू करें। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैंने आपको पहले भी बताई थी, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे हमने लोई को बेल लिया है। फरे का साइज़ हम अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से वेरी करा सकते हैं। मेरी नानी बहुत बड़े-बड़े फरे बनाया करती थी, एकदम जाइंट फरा होता था उनका, क्योंकि फैमिली मेम्बर्स ज़्यादा होते थे, बड़े-बड़े बर्तन होते थे, तो उसमें वो अच्छे से पक जाते थे। फरे को भरने के लिए साइड में हल्का सा पानी लगाएंगे हम और उसमें फिलिंग रखेंगे। मैक्सिमम फिलिंग जितनी हो सके आप इसमें रखिएगा, क्योंकि आटे के साथ में जितनी फिलिंग आती है ना उतना ही ये टेस्टी लगता है। एकदम गुजिया की तरह से ये बनके तैयार है। अब मैं एक फरा आपको और भर के दिखाती हूँ। सिंपली आपको साइड से पानी लगाना है, मैक्सिमम फिलिंग जितनी आ जाए उतनी फिलिंग रखनी है और बिल्कुल अच्छे से टाइट कर देना है। अगर आटा आपका ढीला होगा तो आपको पानी लगाने की भी ज़रूरत नहीं होगी, बट आटा बहुत ज़्यादा ढीला नहीं होना चाहिए क्योंकि भरने में थोड़ी दिक्कत होती है। तो यहाँ पे देखिए पानी अच्छे से बॉईल हो गया है और अब हम इसमें सारे फरे डाल देंगे। फ्लेम को हमें हाई रखना है और इन्हें हमें 15 मिनट्स तक उबलने देना है। एक बार चाकू डाल के ट्राई कर लीजिएगा। इधर मैं बना रही हूँ तड़का, जिसके लिए मैंने डाला है एक चम्मच OLIVE OIL, साथ में डाला है एक बड़ा चम्मच देसी घी। इसमें हम राई, करी पत्ता और ज़ीरा डालेंगे, जो हमारा मेन तड़का है। अगर आपके पास में टाइम की कमी है तो आप देसी घी पैन पे डालिए और फरे के पतले पतले स्लाइसेस कीजिए, दोनों तरफ से अच्छे से सेक लीजिए, वो भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे हमने डाल दिया है राई, ज़ीरा और करी पत्ता, साथ में बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हल्का सा सौटे करेंगे। मीन वाइल फरे को हम चेक कर लेते हैं। आप फरे बना के पहले भी रख सकते हैं, यानी कि रात में बना सकते हैं, शाम को बना सकते हैं और ये दो दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। एक्चुअली दो दिन से ज़्यादा भी ख़राब नहीं होते हैं, बट ये क्लाइमेट कंडीशंस पे डिपेंड करता है। इसलिए देखिए यहाँ पे मैंने चेक किया, नाइफ बिल्कुल क्लीन आ रहा है, दाल अंदर से पूरी अच्छे से पक गई है क्योंकि दाल भीगी भी बहुत अच्छे से हुई थी। इनको किसी छन्नी या जाली पे निकालिएगा तो सारा पानी एकदम से निकल जाएगा। मीनवाइल प्याज हमारा पक गया है तो अब इसमें हम टमाटर और हरी मिर्च भी मिला देते हैं। अगर आप ईस्टर्न यूपी से या बिहार से हैं तो आपने फरे ज़रूर खाए होंगे। मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा कि आप फरे कैसे बनाते हैं। यहाँ पे मैंने हल्का सा इसमें नमक डाला है, सिर्फ मसाले के हिसाब से। इससे मसाला जल्दी पकेगा भी और हल्का सा उसमें नमक की कोटिंग आ जाएगी। फरे को हमने काट लिया है। ये देखिए अंदर से कितने ज़्यादा फ्लफ़ी बने हैं ये। दाल इसमें आपकी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। कम से कम पानी डाल के दाल को पीसिए और दाल को हमें एकदम फ्लफ़ी रखना है। इससे जो हमारे फरे के अंदर की दाल है वो ड्राई नहीं होगी। और इसमें यहाँ पे मैं ज़रा सा गरम मसाला भी ऐड कर रही हूँ। अब जो फरे हमने कट करके तैयार करे हैं वो हम इस मसाले में मिला देंगे। इस मसाले में मैंने जो साइज़ मैंने फरों का बनाया था उसमें छः फरे कट करके डाले हैं। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और इन्हें धीमी धीमी आंच पे थोड़ी देर के लिए फ्राई होने देंगे। फरे एक बहुत ही हेल्दी नाश्ते का ऑप्शन है, आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा।
हाय गाइस, और मैंने अभी अभी ये शूट खत्म किया है और I may not look that good जितना मैं इंट्रो में लगती हूँ, बट एनीवेज इसमें ना हम थोड़ा सा घी डालेंगे। गरम गरम घी है। मैं एक ना बिना फ्राई वाला टेस्ट कर रही हूँ, ये मुझे ऐसे ही पसंद है। इसके ऊपर थोड़ा सा घी डाल के और पहले ना बिल्कुल ऐसे ही खाना है। ये वीडियो मैंने खास करके इसलिए बनाया था क्योंकि मैं ना जो प्रोसेस्ड फूड होता है वो उसे फेज आउट करने की कोशिश कर रही थी एक हफ्ते में। मतलब आप समझिए हम लोग ना बिस्किट, ब्रेड, ये तो इतना कॉमन हो गया है, चीज, जैम, सॉस, मतलब ये तो खाते ही हैं हम लोग। बट इस हफ्ते मैंने ट्राई किया कि मैं ये सब चीजें अपने breakfast से कम से कम रिमूव करूंगी। सबसे ज्यादा breakfast में ही जल्दी होती है और हम जल्दी जल्दी कुछ बनाते हैं। और हमारे बचपन में ना ऐसा नहीं था, मतलब ये जो है फरे ये बना के रख दिए जाते थे और ये दो दिन तक भी खाए जाते हैं फ्राई करके। पर मम्मी मेरी पहले घी में करती थी, अब वो भी तड़के वाला बनाती हैं। बट ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है और I hope आपको ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। और अब यार ये वाला भी टेस्ट कर लेते हैं, मुझसे रहा ही नहीं जा रहा। वेरी नाइस, वेरी नाइस। दाल को बस आपको हल्का हल्का दरदरा रखना है। बहुत ही अच्छे बने हैं एंड I hope आपको ये रेसिपीज पसंद आ रही होंगी। प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर से लिखिएगा।
सो गाइज, ये थी हमारे फरे की रेसिपी। और अब थर्सडे आ गया है। थर्सडे को तो मेरा कुछ राइस से रिलेटेड होता ही है, तो मैं बनाने वाली हूँ टेस्टी पोहे। पोहा बहुत तरीके से बनाया जाता है। इंदौर जाइए अलग तरीके से बनाया जाएगा, यूपी में अलग तरीके से बनाया जाता है, बिहार में अलग तरीके से बनाया जाता है। ये जो टिपिकल स्टाइल है ये मुझे एक बार मेरी बनारसी फ्रेंड ने सिखाया था। और ये होता है Chooda Matar. और इसमें मैंने जो पोहा यूज़ किया है वो पतला वाला ही है, वैसे इसके लिए मोटा वाला चूड़ा यूज़ किया जाता है। तो आइए बनाते हैं बहुत ही yummy and healthy poha matar.
आइए बनाते हैं Poha Matar, क्योंकि इसके बिना तो कोई भी breakfast वीडियो अधूरा है। तो यहाँ मैंने लिया है दो कप पोहा और इसको हम पहले पानी से अच्छे से धो लेंगे। मैं यहाँ पे महीन पोहा इस्तेमाल कर रही हूँ, तो इसे सिर्फ धो के इस्तेमाल करना होता है। अगर हम इसे भिगोएंगे तो ये पूरा गल जाएगा। तो यहाँ पे हम डालेंगे दो चम्मच देसी घी। पोहे को घी में बनाइएगा, ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे मूंगफली के दाने। अब इन मूंगफली के दानों को हमें क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। इन्हें होने में एक से डेढ़ मिनट लगेगा। धीमी आंच पे कीजिएगा और चलाते हुए कीजिएगा। तो यहाँ पे सारी मूंगफलियाँ हमारी अच्छे से फ्राई हो गई हैं। मैं इन्हें डायरेक्ट पोहे के ऊपर डाल रही हूँ क्योंकि ये पोहा हम तुरंत बना के खाने वाले हैं। अगर आपको रखना हो तो मूंगफली के दाने अलग कटोरी में रखिएगा। अब इसी कढ़ाई में मैंने एक चम्मच घी और डाला है और इसमें हम डाल देंगे राई, ज़ीरा और थोड़ी सी हींग भी हम इसमें ऐड करेंगे, क्योंकि हम मटर डालने वाले हैं तो हींग तो ज़रूरी है। साथ ही मैं इसमें डालूंगी एक तेज पत्ता और दालचीनी। अब इन मसालों को हल्का सा भुन जाने देते हैं। मीनवाइल प्याज काट के मैंने रेडी रखा है, तभी हम खड़े मसाले कढ़ाई में डालेंगे। तो यहाँ पे प्याज डाल देते हैं। पोहा बनाने में बहुत ज़्यादा आसान होता है और कम टाइम में बनके तैयार होता है, इसीलिए one of my favourite breakfast है। इसमें थोड़ी सी कद्दूकस करी हुई अदरक ज़रूर डालिएगा, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। हल्का सा धनिया मैंने छौके में डाला है। यहाँ पे हम उबली हुई मटर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप यहाँ पे कच्ची मटर भी डाल सकते हैं, जैसे कि आजकल बहुत मुलायम वाली आ रही है, लेकिन उसे पकने में पाँच से सात मिनट लग जाते हैं। मेरे पास में उबली वाली मटर थी, इसलिए मैंने इसमें उबली वाली डाल दी। साथ में हम डालेंगे इसमें नमक, गरम मसाला और ज़रा सी लाल मिर्च। मटर को एक से दो मिनट चलाते हुए पकाएंगे और अब ये पोहा और मूंगफली डाल देंगे। अगर आप यहाँ पे मोटा वाला पोहा इस्तेमाल करें तो साथ में मूंगफली ना डालें। मोटे वाले पोहे को हमें ढक के पकाना पड़ता है एक दो मिनट के लिए, बट ये बिल्कुल बारीक वाला पोहा है तो इसे हम ऐसे ही खुली कढ़ाई में चलाते हुए पकाएंगे एक से दो मिनट के लिए और इसमें लास्ट में नींबू का रस डाल देंगे। पोहा अच्छे से पक जाएगा। लास्ट में इसे गार्निश कीजिए हरी धनिया की पत्ती से और गर्मा गर्म सर्व कीजिए। इसके साथ एक कप चाय मिल जाए तो क्या कहना। पोहा या चूड़ा बहुत तरह से बनाया जाता है, जैसे इंदौर में इसमें चीनी डाल के बनाई जाती है। नॉर्मली ये येलो कलर का बनाया जाता है हल्दी डाल के, बट ये वाला जो कॉम्बिनेशन है ये भी बहुत अच्छा बनता है। आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और हाँ, दालचीनी स्किप मत कीजिएगा क्योंकि दालचीनी का टेस्ट बहुत ही अल्टीमेट आता है। गर्मा गर्म पोहा तैयार है, चलिए चाय बनाई जाए।
सो गाइज, ये थी हमारे पोहे मटर की रेसिपी और अब आ चुके हैं हम अपनी लास्ट रेसिपी में और इसमें बनाने वाली हूँ Bajre Ka Dhebra. ये रेसिपी एक सुपर हिट रेसिपी है और आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस सर्दी में। मतलब मैं तो सर्दियों का वेट करती हूँ कि मैं रेसिपी बना पाऊँ। It's very yummy and tasty. तो आइए बनाते हैं अब Bajre Ka Dhebra. ये बनाने में बहुत ही आसान है, बहुत टेस्टी बनता है। बस आपको इसके लिए ना थोड़े से इंग्रेडिएंट्स तैयार करके रखने हैं। अगर सुबह आपके पास में टाइम कम रहता है तो आप इसका जो डो है वो रात में लगा के रख सकते हैं, but very healthy and very tasty. तो आइए अब बनाते हैं Bajre Ka Dhebra और इसको बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। मैं तो सर्दियों का वेट करती हूँ ढेबरा बनाने के लिए।
इसके लिए आपको कुछ इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं। वैसे तो रेगुलर मसाले हैं, बट कई बार ऐसा होता है कि सुबह उन्हें जल्दी मिलाने में या सब कुछ ही ना, जब तक आपका हाथ सेट ना हो तो आपको सोचना पड़ेगा। तो प्रैक्टिस कीजिए एक दो बार, जब तक प्रैक्टिस नहीं है तब तक इसका डो पहले से लगा के रख लीजिए। Very tasty, very yummy, tiffin के लिए बिल्कुल परफेक्ट। अगर सुबह से शाम तक के लिए बना के रखना है, एकदम एक्यूरेट रेसिपी है, बड़ा ही मज़ा आएगा। आइए बनाते हैं Bajre Ka Dhebra.
आइए बनाते हैं Bajre Ka Dhebra. ये ट्रेडिशनली गुजराती डिश है। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए बाजरे का आटा। यहाँ पे मैंने एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा बाजरे का आटा लिया है और इसमें हम आधा कप मिलाएंगे गेहूं का आटा। सर्दियों में बाजरा हमें ज़रूर से खाना चाहिए, ये गर्म रखता है बॉडी को। इसमें हम मिलाएंगे मेथी, इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो मेथी ही है, और साथ में अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। अब जो भी चीज़ें हैं वो आपको तीन तीन के ग्रुप में ही मिलेंगी, यानी बाजरा और आटा जो था वो अलग, और साथ में मिली हमें मेथी, अदरक और हरी मिर्च। अब डालेंगे नमक, ज़रा सी हम इसमें हल्दी डालेंगे एक बहुत ही अच्छे से कलर के लिए, और साथ ही डालेंगे हींग। हींग इसके टेस्ट को नेक्स्ट लेवल पे ले जाता है, इसलिए स्किप मत कीजिएगा। और अब डालने हैं हमें थोड़े से सीड्स, जिसमें सबसे पहले जा रहा है ज़ीरा। साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन। अजवाइन को हाथ से क्रश करके डालिए तो इसकी खुशबू खूब अच्छे से निकल के आती है। और इसमें हम तिल भी ऐड करेंगे। ढेबरा जो है सर्दियों के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, इसमें बाजरा है, साथ में तिल भी है। तो यहाँ मैंने तिल डाल दिए हैं। और अब जाएंगे इसमें डेरीज, तो सबसे पहले डालेंगे दो चम्मच देसी घी। मिलेट्स को डाइजेस्ट करने के लिए घी बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए घी को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। साथ ही हम इसमें डालेंगे गुड़। कितनी सारी सर्दियों वाली चीज़ें हैं ना इसमें, तो एक बड़े से डेले गुड़ को लेके हमें गर्म पानी में भिगो देना है। ये फ्रेश बिना मसाले वाला गुड़ है, इसलिए इसका पानी आपको थोड़ा सा ब्लैक ब्लैक नज़र आ रहा है। इसे हम डाल देते हैं और इसमें अब हम दही डालेंगे। दही से इसको एक डिफरेंट टेक्सचर मिलता है, दही बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ वन फोर्थ कप हम दही डाल देंगे। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको लगता है कि इसके बाद में पानी की ज़रूरत है तो इसमें हल्का सा गुनगुना पानी ऐड कीजिएगा। इसे मैंने पैन में पानी रखा था, बहुत ही थोड़ा सा ऐड करना है अगर ज़रूरत पड़ती है तो, अदरवाइज़ इतने से काम चल जाता है। बहुत ही कम पानी के साथ में हमें आटा लगा के तैयार करना है। तो यहाँ पे आटा एकदम रेडी है। इसको हम सेट होने के लिए छोड़ देते हैं तकरीबन दस मिनट के लिए। अगर आप चाहें तो आप रात में भी आटा लगा के रख सकते हैं। आटा हमारा प्रॉपरली सेट हो गया है। इसके हम छोटे-छोटे ढेबरे बनाना शुरू करते हैं। इन्हें आप दो तरह से बना सकते हो, एक तो इन्हें फ्राई करना और दूसरा इन्हें पराठे की तरह से सेकना। तो यहाँ पे मैं आज पराठे की तरह से सेकने वाली हूँ। लोई को हमें थोड़ी सी परथन में लपेटना है। जितना कम गेहूं का आटा इसमें यूज़ होगा ये उतने अच्छे बनेंगे। और इसे छोटा-छोटा मैं बेल रही हूँ, हल्का सा थिक रहेगा ये। अच्छा, एक चीज़ और, जब हम मिलेट की रोटी या पराठे बनाते हैं तो वो बहुत जल्दी हार्ड हो जाते हैं, बट ढेबरे के साथ में ऐसा नहीं है। इसका डो हमने बड़ी मेहनत से लगाया है, इसलिए ये आप Tiffin में पैक कर सकते हैं, सुबह से शाम तक रख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगते हैं। मैं जनरली कई ढेबरे बना के रेडी कर लेती हूँ और उसके बाद में इन्हें एक के बाद एक जल्दी जल्दी सेक देती हूँ। तो यहाँ पे हमने सारे ढेबरे बेल के रेडी कर लिए हैं। देखिए थिकनेस बहुत ज़्यादा नहीं है।
और इसको गर्मा गर्म तवे पे हमें डालना है, दोनों तरफ से सेकना है। पहले एक तरफ से ड्राई सेक लेंगे, बिल्कुल धीमी आंच पे इसे गोल्डन चित्तियाँ आने तक सेकिएगा और उसके बाद में हम लगाएंगे इसके ऊपर देसी घी। जैसा कि मैंने बताया, बाजरे के साथ में घी बहुत ज़रूरी है, घी और गुड़ दोनों ही बहुत ज़रूरी है। इसका बेस्ट कॉम्बिनेशन आलू टमाटर की सब्ज़ी के साथ में है, बट सुबह सुबह कई बार आलू टमाटर की सब्ज़ी नहीं आप बना पा रहे हैं तो इसको आप लहसुन की चटनी के साथ में या फिर दही के साथ में या फिर खाली गुड़ के साथ में भी सर्व कर सकते हैं। वेल, ये हमारी नाश्ते की प्लेट रेडी है और आज के जो ढेबरे हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं। अगर आपने आज तक ये ट्राई नहीं किए हैं तो मेरे कहने से एक बार इसे ज़रूर बनाइएगा। बाजरे का आटा इस मौसम के लिए बहुत ही अच्छा है और जो भी मौसम वाली चीज़ है वो हमें एक बार तो ज़रूरी ट्राई करनी चाहिए। आइए करते हैं इसे taste.
So guys it's time to taste. बहुत ही यम्मी लग रहा है ये मुझे। सो डिलीशियस। इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
सो गाइज, ये थी हमारी आज की रेसिपीज़ एंड आई होप आपको पसंद आई होंगी। कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर से बताइएगा। मुझे आपके कमेंट्स का बहुत वेट रहता है। अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में इन्हें ज़रूर से शेयर कीजिएगा, उससे हमें बहुत हेल्प मिलती है, बहुत मोटिवेशन मिलता है। फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। जल्दी ही मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए keep watching and bye bye.